नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर एक और नई रेसिपी लेकर आई हूँ। व्रत के लिए एक नई रेसिपी हर रोज़ लेकर आती हूँ और नौ दिन नौ रेसिपी लेकर आ रही हूँ। आपको बहुत पसंद आ रही है तो आप मेरी रेसिपी को इसी तरीके से देखा कीजिए, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताया कीजिए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक शेयर भी कर दिया करिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। तो चलिए देर न करते हुए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने कच्चे वाले चार आलू ले लिए हैं। आप इसके लिए छोटे बड़े कैसे भी ले सकते हैं, बड़े लें तो दो ले लें। इसको हम बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे, इसे मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट ना करें। मैंने इसे ग्रेट कर लिया है। अब इसमें हरी मिर्च कट करके डालेंगे, काली मिर्च पाउडर डालेंगे, सेंधा नमक डालेंगे। रोस्ट करी हुई पीनट्स के हमने छिलके निकाल दिए थे और उसे हमने थोड़ा सा दरदरा सा ग्राइंड कर लिया है, वो इसमें दो चम्मच डालेंगे। इससे इसका टेस्ट और अधिक बढ़ जाता है। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें, वरना आप इसको स्किप कर सकते हैं। और इसमें दो चम्मच हम दही डालेंगे। दही से भी इसका टेस्ट बढ़ जाता है। अगर आप नहीं चाहते हैं तो आप दही को स्किप कर सकते हैं, इससे इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और थोड़ा सा इसमें कट करा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब इसमें हम चार चम्मच सिंघाड़े का आटा डालेंगे। अगर आपके पास सिंघाड़े का नहीं है तो आप इसमें कुट्टू का, राजगिरे का या समा के चावल को भी पीस कर मिला सकते हैं। इसको हम इस हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। हमें इसे ज़्यादा हाथों से टाइट से डो नहीं बनाना है, इसे हमें थोड़ा बिखरा हुआ रखना है। अगर हमें लगता है कि ये थोड़ा सा गीला है, इसमें ज़रूरत लगे तो आप इसमें एक से दो चम्मच या तीन चम्मच आप इसमें आटा और मिला लेंगे। इस तरीके से मैंने इसमें दो चम्मच सिंघाड़े का आटा और मिलाया है। इसको मैं हल्के हाथों से मिक्स कर रही हूँ और देखिए हमारा डो जो है वो थोड़ा इस तरीके से जुड़ा जुड़ा होना चाहिए, बस ज़्यादा हमें इसका टाइट डो नहीं बनाना है। गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे, उसके ऊपर फ्राई पैन रखेंगे और उसके ऊपर थोड़ा सा देसी घी डालेंगे। देसी घी में बहुत अच्छे से बनती हैं, vratkakhana देसी घी में ही बनाया जाता है। एक चम्मच हमने बैटर लिया है, इसको हम करछली से या किसी से भी चम्मच से इस तरीके से गोल थोड़ा सा फैला देंगे, बहुत आसानी से फैल जाता है। इसी तरीके से हम दूसरा चम्मच से फैला के बता रहे हैं। देखिए ये भी हमने फैला दिया है और इसमें एक और डाल देंगे। जितनी आपकी फ्राई पैन में या तवे पर जगह है आप उसमें इतने डाल सकते हैं। मैंने इसमें तीन डाले हैं, तीन मेरे इसमें आसानी से आ गए हैं। अब इसको मैं दो मिनट के लिए लो टू मीडियम गैस करके दो मिनट के लिए ढाँक दूंगी और दो मिनट बाद इसे देखिए खोलूंगी और चेक करूंगी।
ये देखिए, आप इसको देख सकते हैं, इसके ऊपर कितना अच्छा कलर आया है, बहुत अच्छा गोल्डन कलर आया है। इसी तरीके से देखिए बाकियों को भी मैं पलट दूंगी, इसमें भी गोल्डन कलर बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। ये देखिए, मैंने इसको पलट दिया है। अब मैं इसको ऐसे ही सेकूंगी, अब मैं इसको ढाकूंगी नहीं। और ये देखिए, अब इसको मैं फिर से दूसरी तरफ से पलटती हूँ। आप देख सकते हैं दूसरी तरफ से भी कितने अच्छे सिक कर तैयार हुए हैं। ये बहुत अच्छे सिक कर तैयार हुए हैं और खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। सिर्फ ये हमने दो इंग्रेडिएंट्स से बनाए हैं। अगर घर में जब सामान नहीं हो और झटपट हमें बनाकर खाना है तो आप इसे बहुत जल्दी और बहुत आसानी से बनाकर खा सकते हैं, क्योंकि ना तो हमें इसमें आलू उबालना है और ना ही हमें घोल कर रखना है। बहुत आसानी से ये बन जाते हैं। इसको हम निकाल लेते हैं। देखिए, इसी तरीके से हम दूसरी बार फिर से बनाकर बता रहे हैं। घी लगाएंगे और एक एक चम्मच इस पे हम इस तरीके से बैटर को डालते जाएंगे और इसको फैला देंगे और बहुत जल्दी ये बन जाते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। इसी तरीके से हमारा दूसरा बैच भी बनकर तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं हमारी कितने अच्छी खाना व्रत वाला बनकर तैयार हुआ है। अगर आपको जल्दी है तो आप इस तरीके से झटपट बना सकते हैं। अगर किसी का व्रत है और उसे ऑफिस जाना है तो आप इसको बहुत जल्दी उसके लिए लंच तैयार कर सकते हैं। देखने में ही कितनी अच्छे कलर आया है और कितनी सुंदर लग रही है, ऐसे आप देख सकते हैं। अब देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ कितना अच्छा खाना व्रत वाला बनकर तैयार हुआ है। देखिए, तोड़ कर दिखाऊं कितना सॉफ्ट है और मज़ेदार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कल फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी नई वीडियो के साथ। Bye bye, take care, thanks for watching.